दोस्तों TRS हिंदी का highlights channel TRS clips hindi में आपका स्वागत है। सीखिए, एंजॉय कीजिए। मैं हल्के से थोड़ा ब्लैंक हूँ अभी क्योंकि मुझे पता है कि आपकी नॉलेज की डेप्थ कितनी है कल की वजह से। हम लोग ने कितने सारे टॉपिक्स के बारे में बात किया। I hope कि जो लोग ये हिंदी Podcast सुन रहे हैं उन्हें इंग्लिश समझ आए और वो वो भी Podcast देखे ये वाले Podcast के बाद।
जी, जी। हम्म।
और ये मैं थोड़ा सा हिंदी ऑडियंस को केटर कर रहा हूँ डेफिनेटली, इसलिए शायद मेरे क्वेश्चंस एक तरीके के हैं।
हम्म, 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 हम्म।
uh, आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपने एक बहुत uh, अजीब चीज़ कही कल जो मेरे साथ अभी भी है कि जो लोग politics में और जो लोग films में वो लोग tantra vidya को यूज़ करते हैं।
हम्म।
टेलीविज़न में भी जो लोग टेलीविज़न के सबसे बड़ी हस्तियां हैं वो बहुत फेमसली tantra vidya को यूज़ करते हैं। आप कुछ कहना चाहोगे इसके बारे में?
अ, हाँ, अ, बस एक ही लाइन कि इसका कारण ये है कि इनसिक्योरिटी जहाँ पे ज़्यादा है उसको लगता है कि कुछ फ़ायदा हो जाएगा।
<laughs>
<laughs> एकदम एकदम ह्यूमन लॉजिक यही है बाकी जगह पे। अ, त-, इसीलिए मैं जब, अ, कभी भी तंत्र के बारे में बात होता है कहीं भी, और सिर्फ यहाँ पे नहीं कहीं और किसी ने पूछ लिया मेरे को, तो वो एक क्लैरिफिकेशन ज़रूरी होता है कि एक है कि तंत्र जो साधारण लोग समझते हैं कुछ इधर काला जादू कर दिया या कर, ये कर दिया वो कर दिया, कुछ टोना टोटका ये वो, एक ये है। और एक है जो तंत्र का जो मूल स्रोत है जो है देवता उपासना, भगवती का उपासना।
हम्म।
मैं उस तंत्र में ज़्यादा इंटरेस्ट लेता हूँ। ये उसका पार्ट है, ये इसमें आता है, इसमें फ्रिंज है मान लो कि एक तरह से, इसको मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये कोर नहीं है, ये हार्ट नहीं है। अच्छा, आज आप हनुमान जी का पूजा करते हो, हनुमान जी का ऐसे मंत्र है, प्रयोग है जिससे आप शत्रु का एकदम विनाश कर सकते हो। मैं डिटेल्स तो नहीं बताऊंगा पर वो सब होता है। तो कर्मा तो सब जगह पे चल रहा है, कर्मा तो हम लोग बैठ के बात के इसमें भी है
पर इसमें भी कर्मा होता है। अगर आपने किसी और का विनाश अ, करने की कोशिश करी या अगर आपने किसी और के लिए विश भी किया कि यार इनका डाउनफॉल होना चाहिए या इनको ये फंसने चाहिए, वो थॉट से भी कर्मा होता है, वो सोच से भी कर्मा होता है।
एकदम, एकदम।
ये हम्म नहीं बोलो बोलो सर।
लेकिन सॉरी टू इंटरजेक्ट, <laughs> लेकिन अ, एक थोड़ा सा टेंजेंट में मैं जा रहा हूँ।
श्योर।
अ, एक मुझे ऐसा लगता है कि हमारे जो सोसाइटी है, अ, हिंदू सोसाइटी और, अ, लास्ट 2000-3000 साल में उस उन्होंने एक गलती कर दी है कि कर्मा जो चीज़ है इसको बहुत ज़्यादा महत्व दे दिया। अच्छा, महत्व इसलिए क्योंकि सब कुछ में सोचते हैं कि अच्छा इसका कर्म क्या होगा, इसमें फल क्या होगा, इसमें, अ, अ, एक, अ, अ, करना चाहिए नहीं करना चाहिए। वैसे ठीक है, मैं डिना कर्म को मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये बोल रहा हूँ कि पुराने जो टेक्स्ट है, सबसे पुराने, जैसे भगवत गीता मान लो या जो भी है, वो जो एकदम उस समय पे, उसमें आप देखेंगे कि सबसे प्राधान्य दिया गया धर्म को, धर्म के आधार पे कर्म हो रहा है। अर्थात आप यहाँ पे क्या होगा, इंग्लिश में जिसको कहते हैं putting the cart before the horse, आप कर्म के आधार पे सोच रहे हो। अब कर्म के आधार पे गीता को आप सोचोगे तो अर्जुन तो सही बताया था, क्यों मैं मारपीट करूँ, किसी को मारूंगा तो चाहे कोई भी लॉजिक हो, कर्म तो मेरे को लगेगा।
तो फिर मैं वापस चले जाऊँ। और भगवान क्या बोलते हैं, भगवान पहले तो उसको जैसे एक मॉकिंग स्टेटमेंट करते हैं कि पंडितों की तरह बात कर रहे हो लेकिन तुम्हारा तो है ही नहीं वो चीज़। हाँ, वैसे उसके बाद एक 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 करके आध्यात्मिक पूरा पूरा स्कीम पूरा समझाते हैं उनको कि क्या है मोक्ष, क्या है। अच्छा, च-, मोक्ष के बाद वो ये नहीं बोलते कि अच्छा मोक्ष ऐसे करके मोक्ष मिल जाता है, जब प्राण ब्रह्मरंध्र से बाहर निकलता है मोक्ष मिल सकता है, तो तुम अभी सब छोड़ के ध्यान में लग जाओ, थोड़ा प्राण बाहर निकल जाएगा वहाँ से, तुमको मोक्ष मिल जाएगा, फिर क्या युद्ध है, क्या ये, क्या फ़र्क पड़ता है कुरुक्षेत्र। ये फिर भी वो बोलते हैं कि नहीं ये युद्ध है उसके। और शुरू में कैसे बोलते हैं कि एक क्षत्रिय के लिए सबसे लज्जाजनक बात ये होता है कि वो युद्ध क्षेत्र से भाग गया, सालों तक लोग बोलते रहेंगे तुम्हारे बारे में, तुम क्षत्रिय हो, तुम युद्ध के सामने मैदान में खड़े होके तुम भाग रहे हो। और उस समय पे ऐसा था कि क्षत्रिय, अ, वो तुम्हारा स्वधर्म है, उसी कुल में तुम पैदा हुए हो क्योंकि वही तुम्हारा काम है। और तुम्हारा जब पावर है तुम किस काम में इस्तेमाल करोगे, धर्म के रक्षा के लिए तुम इस्तेमाल करोगे। और तुम्हारे, और ऐसे भी कुछ स्टेटमेंट्स है जो, अ, स्त्रियाँ औरतें क्षत्रिय कुल में, अ, अ, रहते थे और उनके जब कोई पुत्र संतान वगैरह होता था तो they used to feel proud, they used to wait उस समय पे लिए कि जब ये मेरा बेटा जो है वो धर्म के रक्षा के लिए युद्ध कर पाएगा, क्षत्रिय का बेटा यही करेगा, वो स्वधर्म था। हाँ, तो फिर भगवान उसको मॉक करता है, बोलता है कि तुम यहाँ से भाग के जा रहे हो, तुम सोच रहे हो अभी कितना ज़माना तक तुम्हारे ऊपर लोग हंसेंगे, ठीक है, तुम क्षत्रिय पैदा हुआ। फिर भी वो बोले ना ना मुझे नहीं करना, मुझे कुछ नहीं करना, मैं तो ये तो मेरा दोस्त है, भाई बंधु है, इससे मैं कैसे कर लूँगा। फिर वो याद दिलाता है कि क्या क्या किया है उन्होंने, और नॉट जस्ट दैट, वो एक योग का क्या मार्ग है, कैसे कर्म करो लेकिन कर्म में निर्लिप्त अवस्था में करो, जो करना है वो तो करना है, वो तो ऐसे भी करोगे तुम, नेचर तो करवाएगा तुमसे, ठीक है, जो तुम्हारे डेस्टिनी में है वो नेचर करवाएगा। अब तुम डिटैच्ड वे में कर सकते हो या उसको अटैच्ड वे में इमोशनली अटैच करके कर सकते हो। अरे मैं बहुत, मैं, मेरे साथ किसी का झगड़ा हो गया, एकदम गंदा है, मतलब ऐसा है, कर्म का मोमेंटम ऐसा है कि मुझे जाके उसको मारना है एक थप्पड़, तो थप्पड़ मारने के बाद दस दिन तक सोच भी सकता हूँ बहुत बहुत बढ़िया थप्पड़ मारा, एकदम एकदम मैंने यही हो गया। या तो तुम जस्ट कंप्लीट जो करना है उसको सोचो मत, दिमाग से निकाल दो पूरा एकदम, उसमें इमोशनली अटैच मत हो, इमोशनल अटैचमेंट नया कर्म का बीज बन जाता है।
हम्म।
और अंत में भगवान क्या बोल रहे हैं, सब कुछ हो जाने के पूरा अट्ठारह अध्याय के बाद भगवान बोल रहे हैं कि जो तुम्हारा मर्जी है अब वो करो। ये नहीं बोल रहे कि अब युद्ध करो ये करो, बट हाँ उनको तो समझा दिया है पहले एकदम पूरा प्रॉपरली, बोल रहे हैं कि तुम्हारा जो मर्जी है वो करो। तो मेरा पॉइंट यही है कि पहला चीज़ है धर्म, ये समझो कि स्वधर्म क्या है, कि वो इस कॉन्टेक्स्ट में समय काल पात्रता के हिसाब से क्या धर्म है वो समझो, क्योंकि धर्म तो तुम्हें करना ही पड़ेगा, धर्म तो तुम्हारा स्वभाव है, नेचर है। जैसे भूख लगेगा खाना खाना पड़ेगा, धर्म करना पड़ेगा। अब धर्म करोगे तो कर्म तो कहीं पे उसका कर्म है कि शैडो है, धर्म अगर धर्म जिसको कहते हैं, वो अगर एक इंसान है उसका शैडो है कर्म, पीछे पीछे घूमता रहता है उसका। अगर आप कर्म के हिसाब से सोचते रहोगे, और ऐसा हुआ भी है बहुत सारे सिस्टम्स में, फिलोसॉफी में कर्म को ही प्राधान्य दिया गया है कि कर्म मुझे, और उस सिस्टम का गोल भी ये रहता है कि फाइनल गोल यहाँ पे कुछ नहीं है, मेरे को बस ज़िंदगी ख़त्म करके मोक्ष निर्वाण जो भी है उसमें प्राप्त करना है। तो उस सोसाइटी मॉन्क के सोसाइटी बन जाता है, उसमें आर्ट कल्चर का क्या फ़ायदा, फाइनली तो फिर मोक्ष में ही जाना है। लेकिन ये था नहीं हम लोग का पहले का जो सिस्टम था ना, ये फिलोसफी था, धर्म सबसे इम्पोर्टेंट था। और हाँ, अब धर्म के साथ कर्म भी आता है, तो उसको तुम कैसे निगेट करोगे? ऐसे जैसे कि एक एंटीडोट ले लिया, एंटीडोट यही है कि वो काम जो कर रहा है करो, थोड़ा डिटैच्ड होके करो और साधना करते रहो। तो डिटैचमेंट एंड साधना एक साथ अगर चलता रहेगा तो देवता कृपा आता रहेगा, वो आध्यात्मिक प्रोग्रेस होता रहेगा, अपने आप से बाकी रास्ता निकल जाएगा। लेकिन कभी ऐसा नहीं होगा कि कर्म नहीं करोगे। इनफैक्ट भगवान तो ये भी बोलता है कि मेरे लिए तो ये सब कुछ करने का ज़रूरत भी नहीं है। कृष्ण यही बोलते हैं कुछ ज़रूरत नहीं है ये सब कुछ करने का, फिर भी तो अवतारित होता है, फिर भी तो आता है, फिर भी तो करते हैं, क्या ज़रूरत है? क्योंकि वो नहीं करेंगे ना फिर तो संत भी बंद कर देंगे काम। और he makes a very beautiful statement एक जगह पे बोलते हैं कि जो फेमस लोग करते हैं बाकी लोग वो देख के उस हिसाब से प्रेरित होकर काम करता है। अगर सबसे जो प्रधान जो लोग हैं वो उस समाज के जो सबसे बड़े हैं ऊपर है, वो लोग अगर अर्जुन जैसे कोई योद्धा अगर युद्ध क्षेत्र से भाग जाता है उसका क्या परिणाम होगा सोचो। तो यही सब है बहुत कुछ, तो टेंजेंट में थोड़ा चला गया, बट पॉइंट ये है कि धर्म जो है वो प्राधान्य है, प्राइमरी है। धर्म समझना सबसे इंपॉर्टेंट है, कर्म उसके साथ जुड़ा हुआ रहता है। कर्म को नेगेट करना यही है कि धर्म करो थोड़ा सा निर्लिप्त होके। निर्लिप्त कैसे होगे? देवता उपासना करो, तुम्हारा चित्त जो माइंड जो है वो देवता के ऊपर ज़्यादा श्रद्धा भक्ति और अटैचमेंट वहाँ पे ज़्यादा है, मटेरियल से कम है, तो देवता का कृपा भी आएगा और तुम्हारा कर्म वगैरह सब कुछ दे विल टेक केयर.
दोस्तों TRS clips हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। TRS हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।